हेलो गाइस, इस tutorial में हम लोग जो है code coverage के बारे में देखेंगे। तो code coverage एसेंशियली कैसा है कि because हमारा पूरा काफ़ी सारे you know JavaScript files हमारे प्रोजेक्ट में होते हैं, तो नॉट नेसेसरी हमने हर एक फंक्शन के लिए, हर एक स्टेटमेंट के लिए, हर एक एक्सप्रेशन के लिए टेस्ट केसेस लिखे हैं। तो ये जान पाना काफ़ी डिफिकल्ट होता है बिकॉज हमें मालूम नहीं है कि कौन से स्टेटमेंट्स को हमने टेस्ट केसेस लिखे हैं, किसको नहीं लिखे हैं। तो हम लोग code coverage यूज़ करके हम लोग ईजिली देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करता हूँ मैं यहाँ पर उसके लिए मुझे सिंपली एक you know jest को code coverage फ्लैग में रन करना होगा। अभी मैं इधर पैकेज और जेसन में आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं एक नया स्क्रिप्ट लिखता हूँ और इस टेस्ट का नाम चेंज करके मैं कवरेज कर देता हूँ और जो है वॉच कमांड रन करने के बजाय इस कवरेज फ्लैग रन करेगा। ओके, और मैं इस यहाँ पर जो रन हो रहा है मैं इसे कट करके रिमूव कर देता हूँ। अभी मैं अगर यहाँ पर रन करूँगा यान रन कवरेज, मैंने रन पहले इसलिए नहीं लिखा बिकॉज टेस्ट या स्टार्ट इस तरह के you know scripts by default समझ जाता है नोड, लेकिन अगर इस तरह के कस्टम होंगे तो हमें उसे यहाँ पर रन आगे लिखना पड़ता है। तो मैं अभी इसे रन करता हूँ तो यहाँ पर कवरेज रन हो रहा है। ऑलराइट, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर वो मेंशन कर रहा है कौन से फाइल्स में हमने टेस्ट केसेस लिखे हैं और वो अलग-अलग फॉर्म में यहाँ पे यहाँ पर दिखाता है, जैसे कि स्टेटमेंट्स, ब्रांचेस, फंक्शंस, लाइंस। तो यहाँ पर हमने हंड्रेड परसेंट टेस्ट कवरेज यहाँ पर लिखा है। ऑलराइट, तो लेकिन ये वही चीज़ों को टेस्ट करेगा जिसे हमने यहाँ पर टेस्ट डॉट जे एस में इंपोर्ट किया है। अगर मैं यहाँ पर एक नया फाइल क्रिएट करता हूँ और उसका नाम मैं दे देता हूँ you know example dot J S, okay, और मैं the util dot J S में मैं उस एग्जाम्पल डॉट जे एस को यहाँ पर इंपोर्ट करता हूँ। ओके, इंपोर्ट करने के बाद मैं यहाँ पर जो है इस एग्जाम्पल में मैं एक नया फंक्शन क्रिएट करता हूँ एग्जाम्पल करके, जो सिंपली एक एम्प्टी फंक्शन होगा। ओके, अब मैं इसे सेव कर रहा हूँ और फिर से मैं उसे यहाँ पर रन करता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि you know, um, फंक्शंस में हमने यहाँ पर ज़ीरो यहाँ पर दिखा रहा है। तो बिकॉज अभी जब हमने उसे इंपोर्ट किया है तो फिर उसे यहाँ पर वो डिटेक्ट कर रहा है, लेकिन पहले वो डिटेक्ट नहीं कर रहा था बिकॉज हमने उसे इंक्लूड नहीं किया था। छोटे प्रोजेक्ट्स के लिए तो ठीक है कि आप you know सारे फाइल्स को इंपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है उसमें आप टेस्ट केस लिख रहे हो तो ये कैसे करोगे, हर सिंगल फाइल को इंपोर्ट करना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। तो उसमें बहुत ईजी स्टेप है, उसके लिए हम लोग इधर पैकेज और जेसन में मैं यहाँ पर एक नया ऐड करना होगा प्रॉपर्टी, हमें उसे jest, और jest में मुझे यहाँ पर लिखना होगा कलेक्ट कवरेज फ्रॉम, और ये एक एरे है और इस एरे के अंदर जो है मुझे एक रिलेटिव पाथ देना होगा। तो वो रिलेटिव पाथ है कि स्टार डॉट जे एस। ओके, तो मुझे उस सारे जे एस जो भी फाइल का नाम डॉट जे एस है मुझे उन सबको यहाँ पर इंक्लूड करना है। तो अभी मैं इसे सेव कर देता हूँ और यहाँ पर अगर मैं यूटिल डॉट जे एस में एग्जांपल को यहाँ पर कमेंट आउट कर देता हूँ और इसे सेव कर देता हूँ और यहाँ पर आके फिर मैं उसे रन करता हूँ कवरेज को। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यू नो मैंने उसे इंक्लूड नहीं किया है, फिर भी यू नो टेस्ट उसे यहाँ पर जेस्ट उसे यहाँ पर देख पा रहा है। तो इस तरह की सब इजीली कोड कवरेज कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट का और देख सकते हैं कितने फाइल्स के लिए, कितने फंक्शंस के लिए, कितने स्टेटमेंट्स के लिए आपने you know test cases लिखे हैं। और एक और इजी फॉर्म में आप ये देखोगे जैसे रन करने के बाद इधर कवरेज फोल्डर यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, जो मैं रिकमेंड करता हूँ आप you know गिट इग्नोर में आप डाल सकते हैं अगर आप गिट यूज़ कर रहे हैं तो। उसके अलावा इस फोल्डर को आप ओपन करोगे, अगर रिपोर्ट को ओपन करोगे आप देख सकते हैं यहाँ पर इंडेक्स और एच टी एम एल फाइल होगा और मैं इसको ओपन करता हूँ और राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउज़र। तो आप यहाँ देख सकते हैं बहुत गुई फॉर्म में हमें जो है यहाँ पर टेस्ट केसेस हमारे कैसे परफॉर्म कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपको टर्मिनल कंफर्टेबल नहीं लग रहा है तो आप ये फाइल ओपन करके भी अपना अपडेट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं। बाय गाइस, इस tutorial में बस इतना ही और नेक्स्ट tutorial में जो है हम लोग स्नैपशॉट Testing के बारे में देखेंगे, जो कि स्नैपशॉट Testing जो है बहुत ही अमेजिंग फीचर है जेस्ट का और जिसे यूज़ करके हम लोग जो है testing बहुत बहुत ईजी कर देता है। ऑलराइट गाइस, मैं आपको नेक्स्ट tutorial में मिलता हूँ। बाय।